हाय दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं Neeraj rai. स्वागत है आपका Pharmahuts में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं Urticaria के बारे में, जो कि एक प्रकार का स्किन इन्फेक्शन होता है और अगर इसको ठीक ना किया जाए तो ये ज़्यादा समस्या उत्पन्न कर सकता है। Urticaria क्या होता है, क्या Causes होते हैं, क्या Symptoms होते हैं और इसको ठीक करने के लिए कौन-कौन सी मेडिसिन देते हैं, सब कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे वीडियो में। वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अगर हम लोग बात करें कि Urticaria की समस्या होती क्या है, तो Urticaria जिसको हम लोग hives बोलते हैं, वो एक प्रकार का स्किन रिएक्शन होता है जो itchy welt काज करता है। itchy welt का मतलब इस तरह के फफोले निकलते हैं। अभी हम लोग Symptoms से बात करेंगे ये फफोले कैसे कैसे होते हैं। दोस्तों, वास्तव में अगर हम लोग बात करें कि hives या जो Urticaria है वो होता क्या है, तो वो एक्चुअली पित्ती का आपने नाम सुना होगा, पित्ती निकलना होता है। तो उसमें इस तरह के जो फफोले होते हैं, फफोले नहीं एक्चुअली चकत्ते होते हैं, वो चकत्ते दिखाई पड़ते हैं, यानी स्किन पे बम्प्स आ जाते हैं, बम्प्स यानी उभार आ जाते हैं और इस तरह के लाल उभार होते हैं। तो ये जो itchy पैचेस होते हैं, एक तरह से आप कह सकते हो इसको, ये स्वेली welts होते हैं जो कि दिखाई पड़ते हैं। I think आप समझ गए होंगे कि Urticaria या hives की प्रॉब्लम क्या होती है। अगर हम लोग Causes के बारे में बात करें कि रीज़न क्या होता है, तो इसका वैसे तो कुछ अननोन रीज़न भी है। बाकी कुछ ऐसे फूड्स होते हैं जो हम लोग यूज़ करते हैं, जैसे कि peanuts से एलर्जी है, अंडे से कुछ लोगों को एलर्जी होती है, कुछ लोगों को नट्स से एलर्जी होती है, मूंगफली से, खास करके मूंगफली से जो है ना एलर्जी या अखरोट से एलर्जी होती है ज़्यादातर। और कुछ shellfish होती हैं, यानी कुछ फिशेज होती हैं जो उनमें, उनकी वजह से भी ये जो Urticaria की प्रॉब्लम, Hive की प्रॉब्लम है लोगों में आती है, उससे एलर्जी की वजह से। इसके अलावा कुछ दवाएं होती हैं, जैसे कुछ एंटीबायोटिक्स लाइक penicillin और sulfa ड्रग्स जो होती हैं, उनसे भी Urticaria की समस्या होती है। aspirin हो सकता है, ibuprofen और कुछ इंसेक्ट बाइट की वजह से भी Urticaria की समस्या होती है। यहाँ तक कि इंसेक्ट छू जाने से भी, टच हो जाने से, जैसे आपने सूड़ी का नाम सुना होगा ना, एक, एक माइट आप कह सकते हो होता है वो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें अगली जो रीज़न होती है वो क्या होती है, तो दोस्तों कुछ फिजिकल stimuli होते हैं, जैसे कि pressure, यानी कि आप बहुत ज़्यादा दबाव लग गया हो, cold यानी ठंडक लग गई हो, बहुत ज़्यादा गर्मी लग गई हो, आपने बहुत ज़्यादा exercise कर लिया है, या sun exposure की वजह से, यानी कि सूरज के किरणों की वजह से भी Urticaria की समस्या होती है। कुछ Latex यानी कि पौधों के जो Latex होते हैं उसकी वजह से हो सकती है। इसके अलावा ब्लड Blood transfusion की वजह से, यानी किसी को खून चढ़ाया गया और खून में कोई प्रॉब्लम थी उसकी वजह से भी आपको समस्या हो सकती है। कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे कि urinary tract infection की वजह से, कुछ थ्रोट में इन्फेक्शन की वजह से आपको Urticaria की समस्या होती है। कुछ Viral infection जैसे कि common cold, कुछ मोनोन्यूक्लियासिस जो इन्फेक्शन होते हैं, hepatitis की जो प्रॉब्लम होती है, उसमें भी Urticaria की समस्या देखी जाती है।
इसके अलावा दोस्तों Pet dander यानी कि जो पेट्स के बाल होते हैं, पेट्स के बाल की वजह से भी आपको ये समस्या हो सकती है अगर उनके साथ आप ज़्यादा रहते हैं तो। इसके अलावा कुछ Pollen की एलर्जी से, कुछ पौधों के छूने से, पौधों की एलर्जी से भी आपको Urticaria यानी hives यानी पित्ती की समस्या देखी जा सकती है। अब अगर हम लोग बात करें साइन और Symptoms के बारे में कि क्या Symptoms आते हैं, तो एक्चुअली आपको पता है डिटेल की Symptoms क्या होते हैं। सबसे पहले तो बॉडी पर इस तरह के रैशेस आते हैं, यानी आ, कुछ लाल कलर के इस तरह के निशान बन जाते हैं और ये रैशेस जो होते हैं बाद में बम्पी हो जाते हैं, यानी कि इसमें बम्प्स आ जाते हैं, उभार आ जाती है। ये रेड कलर के भी हो सकते हैं, स्किन कलर के भी हो सकते हैं। और जब आप इन्हें टच करते हैं, दबाते हैं बीच से, तो ये वाइट में, अगर ये रेड होते हैं तो रेड hives होती है वो वाइट हो जाती है अगर आप उसे टच करके उसके सेंटर में दबाते हैं तो। ये इसकी पहचान होती है Urticaria की यानी hives की। कुछ इंस्ट्रक्शंस फॉलो किया जाता है कि जैसे इसमें आपको एलर्जिक मेडिसिन यूज़ नहीं करनी है जिससे पेशेंट को एलर्जी हो, या फिर ऐसे पॉजिटिव एजेंट को ढूंढना है आपको जिसकी वजह से आपको Urticaria एलर्जी की समस्या हो जाती है और उसको उससे एक डिस्टेंस आपको बनाना है, उससे दूर रहना है ध्यान से। Treatment के बारे में बात करूं, नॉर्मल कंडीशन में हम लोग कुछ मेडिसिन यूज़ करते हैं, उस मेडिसिन की बात करते हैं तो सबसे पहली जो मेडिसिन आती है, जैसे नॉर्मल कंडीशन का मतलब कि एक्यूट हुआ है, तुरंत हुआ है, उसको ऐसे ठीक करेंगे तो एंटीहिस्टामिनिक्स देते हैं, क्योंकि ये एक एलर्जी की प्रॉब्लम है तो इसमें Atarax टैबलेट आप दे सकते हैं। दोस्तों Atarax के अंदर में हाइड्रोक्सीजीन होता है जो कि एक प्रकार का एंटीहिस्टामिनिक्स होता है और हिस्टामिन को आ, कम करता है। तो ये 25 एम जी में तुरंत दिया जाता है या फिर दिन में तीन बार, सुबह दोपहर शाम दिया जाता है। इसके साथ में आप दे सकते हैं सेटजिन टैबलेट 10 एम जी में, जिसमें सेट्रिजिन होता है, ये भी एक प्रकार की एंटीहिस्टामिनिक्स होती है। इसे ओडी दिया जाता है यानी दिन में एक बार, या फिर इसके स्थान पर आप दे सकते हैं एलेग्रा टैबलेट जिसमें फेक्सोफेनाडिन होता है, ये भी एक प्रकार का एंटीहिस्टामिनिक्स होता है और ये एक सौ अस्सी एम जी में दिया जाता है। फेक्सोफेनाडिन भी ओडी दिया जाता है यानी दिन में एक बार, यानी Atarax को दिन में तीन बार या फिर तुरंत एक बार देना है, छोड़ देना है, फिर सिट्राजिन देना है या एलेग्रा देना है, यानी फेक्सोफेनाडिन देना है, और ये दोनों में आप एक ही देंगे और इसको देंगे दिन में एक बार। इसके साथ में स्टेरॉइडल थेरेपी भी देखते हैं, जिसमें टैबलेट वाइसोलॉन दिया जाता है फाइव एम जी में, पाँच एम जी में, और ये टी डी एस दिया जाता है, सुबह दोपहर शाम देते हैं तीन से पाँच दिन के लिए अगर एक्यूट अटैक है तो, यानी कि तुरंत हुआ है उस दौर में। इसे प्रेडनिसोलॉन होता है और ये अच्छी मेडिसिन है। इसके साथ में मेबेक्स दिया जाता है, मेबेंडाजोल, ये एक प्रकार का एंटी हेलमेंटिक्स होता है। ये जैसे हेलमेंट्स की वजह से अगर प्रॉब्लम हो रही है तो वहाँ पे मेबेक्स दिया जाता है, नहीं तो देने की कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्तों ये एक टैबलेट दी जाती है सुबह, एक टैबलेट शाम को, तीन दिन तक ये दी जाती है। अगर हेलमेंट्स की वजह से प्रॉब्लम, कृमियों की वजह से प्रॉब्लम हुई है तो कृमिनाशक है एक प्रकार का।
साथ में कैम्पोस टैबलेट, क्योंकि खुजली होती है, बहुत ज़्यादा इची होती है, वो इचिंग होती है, तो इचिंग में हम लोग कैम्पोस टैबलेट देते हैं। ये फाइव एम जी में दिया जाता है। इसे सोते टाइम देते हैं या फिर आ, दिन में दो बार देते हैं, जब तक इचिंग जो है वो रिड्यूस नहीं होती है। ये क्योंकि ट्रंक्विलाइजर है तो ये खुजलाहट को कम करने का काम करता है। इसके साथ में हम लोग देते हैं कैप्स एक कैलामाइन लोशन लगाने के लिए बाहर से, या फिर आप एलोवेरा लोशन दे सकते हैं, जिसमें जो एलोवेरा से बना होता है ये वाला एलोवेरा लोशन दे सकते हैं, या फिर कैलामाइन लोशन दे सकते हैं। ये रिलैक्स करता है, जो बाहर की जो जलन होती है उस सबको ये रिलैक्स करने का काम करता है। तो ये जो है एक्यूट कंडीशन में मेडिसिन दी जाती है। लेकिन अगर मान लीजिए कि रैसेस जो है वो एक्सटेंसिव है, बहुत ज़्यादा रैसेस हैं, बहुत ज़्यादा मतलब बड़े बड़े चकत्ते पड़े हुए हैं, तो ऐसे में इंजेक्शन यूज़ करते हैं एविल। एविल इंजेक्शन यानी फेनराविन इंजेक्शन एक प्रकार का इंजेक्शन है जो कि आपके बॉडी में जो इन्फेक्शन इस तरह की एलर्जी की प्रॉब्लम है उसको दूर करती है, और ये आईएम या आईवी दी जाती है, तुरंत दी जाती है एक बार। इसके अलावा एक इंजेक्शन देते हैं हाइड्रोकार्टिसोन हंड्रेड एम जी में आईवी दिया जाता है, ये भी तुरंत दिया जाता है साथ में। और कुछ अगर आपको लगता है कुछ एडमा के लक्षण है, कुछ और प्रॉब्लम बढ़ रही है, तो एड्रेनालिन दे सकते हैं zero point five M L, और ये सबक्यूटेनियस दिया जाता है। अगर Urticaria किसी भी पेशेंट में लगातार होता रहता है, हर मतलब एक महीने दो महीने में लगातार होता रहता है, रिकरेंट है, तो ऐसे में इंजेक्शन कैल्शियम सैंडोज दिया जाता है विद विटामिन सी। ये आईवी दिया जाता है स्लोली और डेली दिया जाता है तीन दिन तक, यानी तीन इंजेक्शन आपको ये देना होता है। इसके साथ में टैबलेट एल्प्रैक्स देते हैं, यानी एल्प्रैक्स टैबलेट जो है वो ट्रैंक्विलाइजर है जो जलन और इस सब प्रकार की समस्या को दूर करने में मदद करती है। Zero point five two five M G में ये दिया जाता है, सुबह शाम पंद्रह से तीस दिनों के लिए ये दिया जाता है जिस प्रकार की समस्या हो। इसके अलावा पेशेंट्स को डब्ल्यू बी सी यानी कि टोटल ल्यूकोसाइट काउंट हम लोग चेक करवाते हैं, जिसमें पता करते हैं इस्नोफिलिया तो नहीं है, और अगर इस्नोफिलिया की शिकायत है तो दो टैबलेट दी जाती है, जिसमें एक है हेट्रोजन टैबलेट। हेट्रोजन टैबलेट ये दी जाती है टी डी एस, एक एक टैबलेट इक्कीस टैबलेट यानी सात दिनों के लिए ये टैबलेट दी जाती है हेट्रोजन। दोस्तों इसके अलावा एक हम लोग स्टेरॉइडल टैबलेट देते हैं वाइसोलॉन, ये वो एक टैबलेट दी जाती है सुबह, एक टैबलेट शाम, दस दिन के लिए प्रेडनिसोलॉन दिया जाता है। तो इस तरह का कुछ ट्रीटमेंट देते हैं Urticaria में, अगर सामान्य है, एक्सटेंसिव है या फिर रिकरेंट है, तो ये आपको ध्यान रखना है किस तरह की मेडिसिन देते हैं, इसमें कैसे इसको ठीक करते हैं। दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने बात किया Urticaria उसके ट्रीटमेंट के बारे में। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के पास जरूर शेयर करिएगा। अगर आपने अभी तक हमारा हेल्थ चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।